पावर हाउस रेलवे स्टेशन एवं भिलाई नगर रेलवे स्टेशन के री रेलवे का बड़ा प्रोजेक्ट प्लानिंग के मुताबिक सुविधाओं को लेकर होगा बहतर पार्किंग भी होगा बहतर रेलवे डिपार्टमेंट एवं निगम के अधिकारियों ने किया विजिट बिलाई शहर के दोनों रेलवे स्टेशन को अपडेट करने के तैयारी की जा रही है पावर अवस रेलवे स्टेशन को लेकर एक कल निरिक्षन किया गया और इसमें रेलवे के डिप्टी सियो मंत्री अमोध मंत्री कुछ नाम था वो भी आये थे और उनके साथ रेलवे डिपार्टमेंट की पुरी टीम थी और साथ में हमारे नगर निकम के आयूक रोहित व्यास जी नगर निकम के सभी अधिकारी हमने मिलकर कल पावर हाउस रेलवे स्टेशन और बेलई नगर रेलवे स्टेशन का दोरह किया है और वहाँ पर कैसे लोगों सुवीधाएं दे सकते हैं उसके बारे में इरेक्षन किया गया उसको री स्ट्रक्चर करके उसको री डेवलेप्मेंट करके पावर हाउस इस्टेशन में कैसे पबलिक के लिए सुवीधा जनक किया जा सके वहाँ बहतर पार्किंग की ववस्ता कैसे हो सके लोगों को आने और जाने में कैसे सुवीधा हो सके वहाँ पर रेलवे बुकिंग ऑफिस भी खुल सके इन सब को लेकर बहुत विस्तरित चर्चा हुई है निरिक्षन हुआ है और आप देखेंगे क्याणे वाले समय में जल्दी वहाँ पर वो सब काम आपको जमीन पर दिखेगा उसमें सबसे पहली तो जो अविवस्थित रूप से station के आने जाने का जो रस्ता है बहुत अविवस्था है वहाँ पे उसको विवस्थित करने को लेके प्लान बनाया जा रहा है पार्किंग की समस्या है पार्किंग एक बड़ी समस्या है लोगों को अगर स्टेशन में स्टेशन छोड़ने के लिए अपने रिष्टेदारों को जान पहचान वालों को छोड़ने आते हैं तो स्टेशन से बहुत दूर उनको गाड़ी खड़ी करने ही पड़ती और गाड़ी खड़ी करने के वी कोई प्रॉपर वज़स्था नहीं है तो जैसे रेलवे स्टेशन में होना चीए एक आने का रस्ता हो और एक बहार निकलने का रस्ता हो जहां पे वो अपने सगे करनियों को ड्रॉप करके सुविधा जनक तरीके से बहार जा सके और अगर गाड़ी उनको पार्क भी करनी है तो एक व्रवस्थित पार्किंग हो सके इसी सब को ध्यान में देकर कल का निरिक्षन हुआ है दोनों स्टेशनों का और उसी को लेके आने वाले समय में कार्योज कि नबना कर उसको करे कि अजया है